विजय आ जाओ।
सत्रहवां दिन और घाटी में तनाव के बीच स्थिति क्या है? इस बीच Encounter और एक Encounter में एक जम्मू और कश्मीर पुलिस के जवान को भी शहादत मिली। लेकिन सवाल दरअसल ये खड़ा है कि जो माहौल अभी भी दिख रहा है, सरकार कह रही है, पुलिस कह रही है कि हम चीज़ें हालात को कंट्रोल में करने के कर रहे हैं। कंट्रोल से लेकर सामान्य होने में स्थिति में कितना देर लगेगा?
हालात लगभग सब जगह पे कंट्रोल में हैं और स्थिति रोज रोज बेहतर हो रही है और इसमें जो है मुझे लगता है कि ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा स्थिति जो है सामान्य होने में। अभी हमारा जो जहाँ तक लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को स्टेबलाइज करने का ताल्लुक है, पूरे कश्मीर घाटी में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बिल्कुल ठीक है, नॉर्मल है, कोई कहीं भी सीरियस तरह की लॉ एंड ऑर्डर एंगेजमेंट किसी जगह पे नहीं है। और जम्मू रीजन तो पूरे तरह नॉर्मल हो गया है। आज की तारीख में जम्मू के एरिया में किसी भी तरह की कोई बंदिश नहीं है, रुकावट नहीं है। स्कूल खुल गए हैं, कॉलेज भी लगभग सब जगहों पे खुल गए हैं, दुकानें शुकानें, ट्रैफिक बिल्कुल नॉर्मल के मुताबिक चल रही है। और इसके बीच में जो जो मिलिटेंसी से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ बीच में थोड़ी सी आगे पीछे हरकत इनकी होने लगी थी, उसके लिए भी कार्रवाई फिर से शुरू हो गई है। आ, कल रात को जहां Baramulla टाउन में जो एक पुराना खूंखार आतंकी है उसकी प्रेजेंस की खबर मिली थी पुलिस को और उसके ऊपर ऑपरेशन लॉन्च किया गया, जो ऑपरेशन रात को ख़त्म हुआ है और उसमें जो आतंकी मारा गया है, इसमें हमारे एक एसपीओ बिलाल की शहादत हुई और हमारे सब इंस्पेक्टर जो पार्टी को लीड कर रहे थे अमरदीप, वो रात को जख्मी हुए, उनको srinagar इवैक्यूएट किया गया आर्मी हॉस्पिटल में और ऑपरेशन ख़त्म हो चुका है और मिलिटेंट मारा गया है। इस तरह की जो हरकत छोटी मोटी सुनने में साउथ कश्मीर में आ रही, साउथ कश्मीर में भी ऑपरेशन अभी लॉन्च किए जाएंगे और वहां पर भी जल्द ही जो है मिलिटेंसी को फिर से जो है अच्छे तरीके से दबाने की जो है कोशिश शुरू हो जाएगी। हम लोग लॉ एंड ऑर्डर के साथ साथ जो अपनी सीआई ग्रिड है उसको भी अभी स्ट्रॉन्ग करेंगे और मिलिटेंट्स के खिलाफ भी एक्शन जो है इस वक्त तेज हो जाएंगे।
ये अगर मैं सवाल पूछूं कि जो बदले हुए हालात हैं, इसके बीच में क्या मिलिटेंट एक्टिविटी तेज होने की भी संभावना है, क्या उसका भी फायदा उठाने की कोशिश की जा रही है अक्रॉस द बॉर्डर से?
देखिए, Pakistan की तो बहुत ज़्यादा कोशिश है कि इस वक्त जो भी उनके जो अनासर जहाँ पर मौजूद हैं, उनके जो ग्रुप जहाँ पर मौजूद हैं, लश्कर तौबा और जैश मोहम्मद जैसे, उनको एक्टिवेट करें। कुछ हद तक उन्होंने एक्टिवेट किया भी है, वो जगह जगह घूम रहे हैं, लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हैं, मगर हमारी फोर्सेस की, पुलिस की मौजूदगी भी सब जगह है, हम लोगों के साथ खड़े हैं और लोग उनका कोई डर और खौफ उस हद तक महसूस नहीं कर रहे जिस हद तक वो पैदा करना चाहते थे। मुझे लगता है कि जल्द ही उनके जो इरादे भी जो है नापाक इरादे हैं, उनको भी नाकाम किया जाएगा और हम लोग जो बचे खुचे मिलिटेंट के एलिमेंट वहां पर एक्टिव हो रहे हैं उनको फिर से अच्छे से निपटेंगे।
तो मेरी सवाल, अगर मैं ये कहूं कि एक बार घाटी में फिर से ऑपरेशन तेज कर दिए गए हैं तो ये गलत नहीं होगा।
बिल्कुल सही बात है, ऑपरेशन फिर से तेज कर दिए गए हैं।